इंडिया का first anime जिसका ट्रेलर आई बहुत टाइम हो चुका है लेकिन इसके बारे में कोई भी बात नहीं कर रहा ना ही इसके बारे में कोई जानता है तो ये series है कौनसी जो कि इंडिया की first anime है लेकिन इसके बारे में कोई जान ही नहीं रहा वेल देखे तो ये इंडिया की first anime नहीं है क्योंकि 4 सल पहले इंडिया की first anime आ गई थी जिसका नाम था करम चक्रा मेवी तुम इसके बार में नहीं जानते हो लेकिन जानलो उसका story इसका animation सबकुछ top class था बस इसे कुछ खास support तो नहीं मिला वेल इसे side रखते हैं और focus करते हैं अभी current आने वाले anime पे जिसका नाम है trio जिसका trailer कुछ दिन पहली आया है इसकी कहानी सौरव रोई चौधिली ने लिखी है जो कि West Bengal से बिलॉंग करते हैं इन्होंने इंडिया की first manga लाई जिसका नाम trio था और इसके three volumes आ चुके हैं और इसी की यह anime adaptation है जो कि honestly काफी impressive है इसके trailer की बात करें और animation को देखें तो वह काफी अच्छी है I know इसमें कमिया है और मेरे हिसाब से सबसे बड़ी कमी है इसका नाम जो कि trio है अगर इसे google पे search करें तो अधर पे trio का मतलब या anime का best trio या marvel का best trio show कर रहा है जो कि इनके लिए weak point तो है well इसको side रख के अगर हम इसी animation की बात करें तो वह कुछ जवो पे काफी अच्छी लग रही है इन्होंने इंडिया की beauty दिखाई है जिसमें से west Bengal के कुछ places को भी cover किया है ये सब sorts काफी अच्छे हैं इसके अलावा कुछ action sequence है विलन को भी दिखाया है जिसके बारे में मुझे जादा कुछ तो नहीं पता क्यूंकि मैंने इसका manga नहीं पड़ा है लेकिन वो विलन देखन इसके story की बात करें तो trailer देखे था तो पता चल रहा है कि कुछ characters है जिनके पास supernatural powers है दूसरी और कुछ demons है जो कि प्रित्वे के लिए बहुत बड़ा खतरा है अब जो main characters है वो उस demon को हरा के दुनिया को बचाएंगे इस type की कहानी हमने पहले भी देख रही है लेकिन वो इस की गूरू का काम करेगा और main character को fight करने के लिए ready करेगा वेल यह मेरा एक सस्ता सा prediction है क्या होगा सुबह में anime देखके पता चल जाए लेकिन अगर तुम इसके बारे में जानने के लिए काफ़ interested हो तो तुम इसका manga भी buy कर सकते हो online वैसे इसका trailer दो language में आया है English और Hindi में को दोनों की dubbing काफी अच्छी लगी है इसकी story वीजियम dubbing में को सब कुछ सही लग रही है लेकिन जो सबसे important है animation वो भी अच्छी लग रही है में भी देखे तो इसमें अभी और भी improvement होगा क्योंकि series को आने में time है तो इसमें अभी काफी changes होंगा तो इसे देखने के लिए मै मुझे चांदी की थाली चाहिए जो कि देखे तो अभी मुश्किल है लेकिन तुमारा एक subscribe मेरे इस सपने को पूरा करने में मदद कर सकता है so subscribe कर लो और चाहो तो instagram पे भी follow कर लेना description पे link के मिलते है नेक्ष वीडियो में